हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम तु स्मार्थ होम ट्रिक्स, आज हम बनाने जा रहे हैं मैगी माइक्रोवेब में, उसके लिए मैंने यह कि बोरोसल का कंटेइनर लिया है, आप इसमें कोई भी माइक्रोवेब सेफ कंटेइनर ले सकते हैं, वह बेटर है कि आप ग्लास बोरोसल का है हर科 यह मैंने हमारी मैगी ली है, इसमें ये मैगी बना रहे हूं, आप पोई भी न्यूडल्स बना सकते का कुछепा लिए यह मेर्टमश उस्मार्स माइक्रोवेब में मैगी बनने महलता है मैगी डाल दीए इस बाउल में आप देख सकते हैं अब मैं इसमें डाल रही हूँ यह हमारा मैगी टेस्ट मेकर है यानि हमारा मैगी मसाला मैगी बना रही है मैंने मसाला डाल दिया है अब यह एक ग्लास पानी है मैं इसमें एक ग्लास पानी डाल रही हूँ साथ में मैं हमेशा अपनी मैगी में थोड़ी सी टर्मरिक डालती हूँ यानि के हल्दी हल्दी से हमारी मैगी में और भी सुन्दर कलर आजाता है तो थोड़ी सी मैंने हल्दी इसमें डाल दी है लग बग हाफ टी स्पून से भी कम मैने हल्दी डा दी है यह ऑपिशनल है और थोड़ा सा मैं इसमें सॉल्ट आइड कर रही हूँ it is very very little that is also optional यह आप देख सकते हैं यह रेडी है अब हम एक स्पून से अब हम with the help of a spoon इसको इस तरीके से mix कर देंगे थाकि मसाला जो है वह पानी में अच्छी तरीके से mix हो जाए और हमारे यह मैगी है यह पूरा गीला हो जाए अभी आप इसमें ही अपनी vegetables भी add कर सकते हैं if you want मैं अपनी मैगी में थोड़ा सा बटार एड कर रही हूं यह अगर आप अपकी मैगी के टेस्ट को enhance कर देता है यह हमारा container ready है आई अब हम इसे microwave में रखते हैं microwave में रखने का process मैं आपको बताती हूं यह मेरा microwave है Samsung का वैसे सब microwave में temperature थोड़ा थोड़ा सा different होता है but microwave mode का almost same temperature होता है generally convection mode पे थोड़ी सी आता है यह microwave button है आप देख सकते हैं आपर microwave मैं इसे प्रेस कर रही हूं और मैं इसे 180 degree पे इसको set कर लोगी या फिर आप directly यह जो हमारा start button है यह भी microwave mode पे ही work करता है इसको भी आप प्रेस कर सकते हैं इसको प्रेस करके मैं इसे 4 and a half minute पे set कर दिया है बलकि मैं इसे 4 minute पे ही open कर लोगी just waiting for the maggie हमने 30 seconds पहले अपनी maggie को microwave को रोग दिया है और maggie देखेंगे वाओ it's ready you can see what a lovely color is here see the maggie is ready अब हम इसके ओपर खरेंगे एक little magic आप इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा और यानो भी डाल सकते हैं that is optional but अगर आप डालेंगे हमने क्योंकि प्लेन मैंगी बनाई है थोड़ा सा इसमें टेस्ट इन्हांस हो जाएगा और सांधी मैंच में डाल रहे हैं थोड़ा सा यह मिक्स हर्ब्स है हमारे इतालियन मिक्स हर्ब्स और लिटल बिट चिली फ्लेक्स बट अगर आपको यह न तोड़ा सा फ्रेश चॉप्ट कोरियंडर यानि की धनिया मैंने डाला है और अभी भी मैं इसके अपर लिटल बटर डालने बाली हूं अचली बटली दिलिशिस और यह हमारी मागी को वह पूरा टेस्ट देगा इन फाक्ट उसे अच्छा टेस्ट देगा जो हम जनली ग्या मेरी अस अडिशन के लिए कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए थैंक्स वर वाचिंग स्मार्थन ट्रिक्स बबाई